सल्मान खान की फिल्म ट्यूब लाइट ने घरेलू बॉक्स ओफिस पर पहले विकेन करीब 65 करोड रुपे की कमाई की है ट्रेडेना लिस्ट तरणाधाश के मताबिक फिल्म ने शुकरवार को 21.15 करोड और शनिवार को 21.17 करोड रुपे कमाने के बाद रविवार को 22.45 करोड रुपे का कलेक्शन किया हाला कि उनका अनुमान है कि सोमवार और मंगलवार को ईद की वज़े से कलेक्शन में बढ़त हो सकती है विकेन कमाई के मामले में ट्यूब ब्लाइट रितिक लोशन स्टारर काबिल से भी पीछे रही है काबिल ने कमाई थे 67.5 करोड रुपे संजे गुपता के डायरेक्शन में बनी काबिल ने पहले वीकेंड घरेलू बॉक्स ओफिस पर 67.5 करोड रुपे की कमाई की थी जबकि यह फिल्म शाहरोग खान स्टारर रईज के साथ रिलीज हुई थी जो इस साल की दूसरी बिगेस्ट वीकेंड ओपनर है इस लिस्ट में बाहु बली दो द कंक्लूजन हिंदी वर्जन पहले नंबर पर सलमान की सबसे छोटी एदी साथ साल में सलमान खान की छे फिल्में ट्यूब ब्लाइट सहित तीद पर रिलीज हुई है लेकिन ट्यूब ब्लाइट को सबसे छोटी ओपनिंग मिली है ऐसा रहा फिल्मों का कलेक्शन नंबर फिल्म और रिलीज का साल विकेन कलेक्शन करोर रुपे में विकेन के दिन सुल्तान 2016 एक साउ पांच दशमलव पांच दिन का विकेन बुद्वार से रवीवार सिर्भीवार पांचेक 2014 चोरासी तीन दिन का विकेन बुद्वार से रवीवार झाल झाल